अस्सलाम वालेकुम my dear students, आज हम इंशाल्लाह करेंगे 6.3 का क्वेश्चन नंबर 4। क्वेश्चन नंबर 4 के टू पार्ट्स हैं, हम इंशाल्लाह एक एक करके उनको सॉल्व करेंगे। स्टूडेंट्स, इस जो हमारा क्वेश्चन नंबर 3 था 6.3 का, उसमें हमने क्या करना था, उसमें हमने k की वैल्यू को फाइंड करना है और सेम यही वही तरीका है, इसमें हमने L और M की वैल्यू को क्या करना है, फाइंड करना है। अभी देखें, हम इसका ले लेते हैं स्क्वायर रूट। देखें यहाँ पे x की पावर है 4, यहाँ पे आ जाएगा x square. अभी स्टूडेंट्स हम यहाँ पे लिखेंगे x square. अभी x square को किसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ पे x की पावर 4 हो जाए। अभी हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे x square के साथ, यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास x की पावर 4, यानी x square को जब x square के साथ मल्टीप्लाई करेंगे ये हमारे पास आ जाएगा x की पावर 4। अभी हम क्या करेंगे, इसके हम साइन को क्या कर देंगे, चेंज कर देंगे। ये आ जाएगा माइनस, ये है प्लस x की पावर 4, ये है माइनस x की पावर 4, ये कैंसिल आउट। अभी हम क्या करेंगे, अभी हम इसको लिखेंगे 4x की पावर 3 प्लस 16 x की पावर है 2 प्लस lx plus m। तो देखिए स्टूडेंट्स, अभी हम इसके कोएफिशिएंट को क्या करेंगे, 2 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। इसका कोएफिशिएंट है 1, इसको मल्टीप्लाई करेंगे 2 के साथ, ये हमारे पास आ जाएगा 2x square. अभी हमें स्टूडेंट यहाँ पे चाहिए 4x की पावर 3, यहाँ पे 2 ऑलरेडी हमारे पास है, हमें चाहिए 4, हम मल्टीप्लाई करेंगे प्लस 2 के साथ। यहाँ पर x square है, ये है x की पावर 3। अभी हम यहाँ पे लिखेंगे x, यहाँ पे लिखा है प्लस 2x का मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ पे भी लिख देंगे प्लस 2x। 2 को 2 के साथ मल्टीप्लाई किया, ये हमारे पास आ गया 4x cube और प्लस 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 ही आ जाएगा। 2 को 2 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, ये आ जाएगा 4x square. Students इसके हम अभी हम क्या करेंगे, साइन को क्या करेंगे, चेंज कर देंगे। ये है माइनस, ये है प्लस, तो ये भी हो जाएगा माइनस, ये हो गया कैंसिल आउट। 16 माइनस 4, ये आ जाएगा हमारे पास 12 x square plus L x plus m। तो देखिए स्टूडेंट्स, अभी हम क्या करेंगे, ये हम वैसे ही इसको लिख देंगे, ये हमारे पास आ जाएगा 2x square, इसके कोएफिशिएंट को हम 2 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, ये हमारे पास आ जाएगा 4x। अभी स्टूडेंट्स हमें चाहिए यहाँ पे 12x square, यहाँ पे x square already हमारे पास है, हम मल्टीप्लाई करेंगे 2 को 6 के साथ, यहाँ पे लिख दें प्लस 6, यहाँ पे भी लिख दें प्लस 6। 2 को 6 का मल्टीप्लाई किया, ये आ गया 12x square. अभी प्लस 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 ही आ जाएगा। 4 को 6 का मल्टीप्लाई करेंगे, ये आ जाएगा 24x, ठीक हो गया। 6 को 6 से मल्टीप्लाई करेंगे, ये हमारे पास आ जाएगा 36। अभी हम क्या करेंगे, इसके साइन को क्या कर देंगे, चेंज कर देंगे। ये है प्लस, ये हो गया माइनस, ये प्लस है, ये माइनस, ये प्लस है, ये भी माइनस, ये कैंसिल आउट। तो देखें स्टूडेंट, यहाँ पे है x, यहाँ पे x है। अभी हम इसको लिखेंगे L x minus 24x plus m minus 36। तो देखें स्टूडेंट्स, अभी हम इसको सेपरेट करके भी लिख सकते हैं, ऐसे इसको मैं लिख लेता हूँ, यानी कि L x minus 24x, यहाँ पे आ जाएगा प्लस m minus 36। तो स्टूडेंट्स देखें, हमारे पास जो क्वेश्चन की कंडीशन है वो ये है कि इन केस अगर ये हमारे पास परफेक्ट स्क्वायर हो तो जो हमारा जो रिमाइंडर है वो किसके इक्वल होता है, 0 के। तो हमें जो कंडीशन दी हुई है वो कह रहे हैं कि ये इन केस ये एक परफेक्ट स्क्वायर है तो इसका जो रिमाइंडर है वो किसके इक्वल होगा, 0 के। तो ये मैं लिख लेता हूँ, ये इक्वल हमारे पास आ गया 0 के। अभी हम यहाँ से L की और M की वैल्यू को फाइंड कर लेते हैं। इसको मैं स्टूडेंट यहाँ से रेज कर देता हूँ, यहाँ पे लिख लें L, इसको स्टूडेंट पहले इक्वल 0 के रख लें, फिर इसको इक्वल 0 के रख लें, यानी कि यहाँ पे लिख लें L x minus 24x equal हमारे पास आ गया 0 के। देखें यहाँ पे हमारे पास आ गया एल एक्स, ये माइनस 24x, इधर आके हमारे पास हो जाएगा प्लस 24x, x से एक्स कैंसिल और एल की जो वैल्यू है वो हमारे पास आ जाएगी 24। अभी हम फाइंड करते हैं एम की वैल्यू को, m minus 36 equal हमारे पास आ जाएगा 0 के, और जो m की वैल्यू है ये माइनस 36, ये हो जाएगा प्लस 36, यानी कि जो L की वैल्यू है वो आ जाएगी 24 और m की वैल्यू आ जाएगी 36। तो स्टूडेंट ये था क्वेश्चन नंबर 4 का पार्ट नंबर 1 और अभी हम करते हैं पार्ट नंबर 2। हमारे पास जो इक्वेशन है वो है 49x की पावर 4 माइनस 70x की power 3 plus 109x square plus L x minus m। अभी हम इसका ले लेते हैं स्क्वायर रूट, यहाँ पे है 49 x की पावर है 4, ये हमारे पास आ जाएगा 7x square. अभी हम यहाँ पे लिखेंगे 7x square. अभी हमें चाहिए 49x की पावर 4, अभी हम 7 को 7 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ पे आ जाएगा x square. 7 को 7 के साथ मल्टीप्लाई किया, ये हमारे पास आ गया 49x की पावर 4। तो स्टूडेंट्स अभी हम क्या करेंगे, इसके साइन को चेंज कर देंगे, ये हमारे पास कैंसिल आउट हो जाएगा, ये हमारे पास आ जाएगा minus 70x cube plus 109x square plus L x minus m। अभी हम क्या करेंगे, इसके कोएफिशिएंट को 2 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, ये हमारे पास आ जाएगा 14x square. अभी हमें चाहिए यहाँ पे माइनस 70x की पावर 3, अभी यहाँ पे है प्लस, अभी हम यहाँ पे लिखेंगे माइनस 14 को अगर हम 5 के साथ मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास आ जाएगा 70, यहाँ पे है माइनस 5 है, यहाँ पे एक्स स्क्वायर, यहाँ पे एक्स की पावर 3, हमें साथ चाहिए एक्स, यानी कि 5x को मल्टीप्लाई करेंगे 14x square के साथ, हमारे पास आ जाएगा 70x की पावर 3। यहाँ पे हमने क्या लिखा है माइनस 5x, यहाँ पे भी आ जाएगा माइनस 5x, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई किया, ये आ गया माइनस 70x की पावर 3 माइनस माइनस यहाँ पे हो जाएगा प्लस, 5 को 5 के साथ मल्टीप्लाई किया, ये आ गया 25x square. ये हो गया माइनस प्लस, साइन को चेंज किया, ये है प्लस, ये हो गया माइनस। अभी स्टूडेंट्स क्या करेंगे, ये हो गया कैंसिल आउट, 109 माइनस 25 ये आ जाएगा हमारे पास 84x square plus L x minus m। अभी स्टूडेंट्स हमें चाहिए, अभी हम क्या करेंगे, इसको हम वैसे ही लिखेंगे, इसको हम इसके कोएफिशिएंट को 2 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, ये आ गया माइनस 5 को 2 के साथ मल्टीप्लाई किया, ये हमारे पास आ गया प्लस 10x। अभी स्टूडेंट्स हमें चाहिए यहाँ पे 84x square, x square हमारे पास ऑलरेडी है, यहाँ पे है 14 को अगर हम प्लस 6 के साथ मल्टीप्लाई करें तो ये आ जाएगा 84, यहाँ पे भी लिखेंगे प्लस 6, 14 को 6 का मल्टीप्लाई किया, ये आ गया हमारे पास 84x square minus plus minus 10 को 6 के साथ मल्टीप्लाई किया, ये आ गया 60x। ठीक हो गया, प्लस प्लस ये आ जाएगा प्लस 6 को 6 से मल्टीप्लाई करेंगे, ये आ जाएगा 36। अभी हम क्या करेंगे, इसके साइन को चेंज कर देंगे स्टूडेंट्स, ये है प्लस, ये हो जाएगा माइनस, ये है माइनस तो ये हो जाएगा प्लस, और ये हमारे पास प्लस तो ये हो जाएगा माइनस, ये हो गया कैंसिल आउट। अभी स्टूडेंट्स हम इसको लिख लेते हैं यहाँ पे L x plus 60x, यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा माइनस एम माइनस 36। ठीक हो गया स्टूडेंट्स, इसको मैंने सेपरेट करके लिख लिया, L x minus sorry L x, ये एक्स वाली जो टर्म्स हैं मैंने इसको एक साथ लिख लिया, L x plus 60x और ये है minus m minus m minus 36। ठीक हो गया स्टूडेंट्स। अभी हमें जो उन्होंने कंडीशन दी हुई है कि ये हमारे पास इन केस ये अगर हमारे पास परफेक्ट स्क्वायर हो तो हमारे पास जो रिमाइंडर है वो क्या बचता है, 0। तो अभी हम जो ये जो हमारे पास रिमाइंडर है ये इक्वल किसके आ जाएगा, 0 के। अभी हम इसको लिख लेते हैं कि इक्वल हमारे पास आ गया 0 के। अभी हम यहाँ से एल और एम की वैल्यू को निकाल लेंगे। अभी हम क्या करेंगे, इसको पहले इसके इक्वल रखते हैं 0 के, फिर इसको रखते हैं इक्वल 0 के, तो हमारे पास एल और एम की वैल्यू आ जाएगी। यहाँ पे लिखें एल एक्स प्लस सॉरी ये है 60 प्लस 60x equal हमारे पास आ गया 0 के, और एल एक्स इक्वल हमारे पास आ गया, सॉरी ये है 60, ये है प्लस 60x, यहाँ पर हो गया माइनस 60x, ये x से x cancel out और L की वैल्यू आ गई हमारे पास माइनस 60। ठीक हो गया स्टूडेंट्स। अभी ये है माइनस एम माइनस 36 इक्वल आ गया 0 के, तो ये हो गया हमारे पास माइनस m और ये माइनस 36 है, ये हो गया प्लस 36, ये जो माइनस है इधर चली जाएगी, m की जो वैल्यू है ये हमारे पास आ जाएगी माइनस 36। तो स्टूडेंट्स जो L की वैल्यू है वो आ जाएगी माइनस 60 और जो m की वैल्यू है वो हमारे पास आ जाएगी माइनस 36। तो स्टूडेंट्स ये था क्वेश्चन नंबर 4 का पार्ट नंबर 1 और पार्ट नंबर 2 हमने इस लेक्चर में कवर किया है। उम्मीद है कि आपको समझ आई होगी। फिर भी इस क्वेश्चन में किसी भी किस्म का कोई भी मसला या परेशानी आती है आप हमें कमेंट्स बॉक्स में बताएं, हम इंशाल्लाह मसले को सोल्व करने की कोशिश करेंगे। तब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।